congress पार्टी को केंद्रीय मंत्री और अमेठी सांसद smriti irani को गुमशुदा बताकर घेरने की कोशिश भारी पड़ गई। बता दें, congress के आधिकारिक ट्विटर हैंडल से बुधवार को केंद्रीय महिला और बाल विकास मंत्री smriti irani का एक फोटो ट्वीट किया गया। इसमें उनका मंत्रालय का जिक्र था और फोटो पर लिखा था मिसिंग। smriti irani ने करीब एक घंटे में ही ट्वीट कर congress को जवाब दे दिया। ईरानी ने कहा, अगर पूर्व सांसद को ढूंढ रहे हैं तो कृपया अमेरिका संपर्क करें। वहीं आपको बता दें, congress के ट्वीट के जवाब में smriti irani ने कहा, हे दिव्य राजनीतिक प्राणी, मैं अभी सिरसा गांव विधानसभा सलोन लोकसभा अमेठी से निकली हूं धुरनपुर की ओर। अगर पूर्व सांसद को ढूंढ रहे हो तो कृपया अमेरिका संपर्क करें। वहीं smriti irani की फोटो ट्वीट करके congress यह बताना चाह रही थी कि smriti irani कई दिनों से अपने लोकसभा क्षेत्र अमेठी नहीं गई हैं, लेकिन smriti irani बुधवार को अपने लोकसभा क्षेत्र के दौरे पर थी और उन्होंने इस ट्वीट को इसी से जोड़ दिया। साथ में बिना नाम लिखे राहुल गांधी पर भी तंज कस दिया, जो फिलहाल अमेरिका दौरे पर हैं। smriti irani ने congress को साल 2019 की हार की याद दिलाने की भी कोशिश की। बता दें, साल 2019 के लोकसभा चुनाव में smriti irani ने अमेठी सीट से राहुल गांधी को हराया था। राहुल गांधी ने साल 2019 में दो संसदीय सीटों अमेठी और वायनाड से चुनाव लड़ा था। अमेठी हारने के बाद वह केरल की वायनाड सीट से सांसद चुने गए थे। हालांकि मानहानि के एक मामले में दो साल की सजा सुनाए जाने के बाद राहुल गांधी की सदस्यता रद्द हो गई है। बता दें, राहुल गांधी वर्तमान में अमेरिका की छह दिवसीय यात्रा पर हैं। अमेरिका में प्रधानमंत्री मोदी के खिलाफ राहुल गांधी की तीखी आलोचना ने बीजेपी खेमे को नाराज कर दिया है। बीजेपी सांसद और केंद्रीय मंत्री smriti irani ने राहुल गांधी की अमेरिकी दौरे पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि जो अपने संसदीय क्षेत्र में कुछ खास नहीं कर पाए, वो विदेशों में जाकर भारत का अपमान कर रहे हैं। उन्होंने congress पार्टी पर निशाना साधते हुए कहा कि साल 2014 के पहले और बाद के भारत में बहुत बड़ा फर्क है। फर्क ये कि देश को गांधी परिवार से मुक्ति मिली। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए inkhabar के साथ।